आज हम जानेंगे कि आखिर इस संसार में क्या है, ये संसार किससे बना है, संसार किसे कहते हैं, मुक्ति के लिए संसार को जानना क्यों जरूरी है, इन सारे प्रश्नों के जवाब आज हम जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। जब हम संसार भर की वस्तुओं को अलग-अलग या पृथक-पृथक करने लगते हैं तब उनको कई हजार श्रेणियों में पहुंचा देते हैं, जैसे मनुष्य, गाय, बकरी, घोड़ा, भैंस, ऊंट, मकान, कोट, बर्तन, कपड़े आदि। और जब वापस मुड़ते हैं, एकीकरण की ओर दृष्टि डालते हैं, तब हमें मूल रूप में दो ही पदार्थ राशियां मिलती है, एक चेतन यानी ज्ञानवान आत्माओं की राशि और दूसरी अचेतन यानी ज्ञान रहित जड़ पदार्थों की राशि। हम ये निश्चय पूर्वक कह सकते हैं कि जगत में इन दो राशियों के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है, अथवा यो भी कह सकते हैं कि जगत का अस्तित्व इन दोनों के अस्तित्व पर ही निर्भर है। छह द्रव्य और नौ तत्व इनसे अलग नहीं है। जब हम विश्व की स्थिति को समझने के लिए आगे बढ़ते हैं तब इनकी संख्या दो से छः हो जाती है। आत्मा की मुक्ति कैसे हो सकती है? जीव या अजीव की कौन-कौन सी दशाएं मुक्ति की साधक और बाधक है? ये जिज्ञासा इनको दो से नौ में ले जाती है। वहाँ अजीव के चार यानी अजीव, पुण्य, पाप और बंध, और जीव के पांच प्रकार जीव, आश्रव, संवर, निर्जरा और मोक्ष, ये विभाग हो जाते हैं। पर वास्तव में तत्व दो ही है। छः और नौ तो एक विशेष उपयोगिता या समझने की सुविधा के लिए किए गए हैं। हम इन दोनों विभिन्न वर्गों को जाने बिना ये कभी नहीं जान सकते कि विश्व के कार्य संचालन में जीव और अजीव का क्या-क्या उपयोग है। धर्मास्तिकाय विश्व की गतिशीलता सक्रियता में सहायक है। दुनिया में जो कुछ हलन चलन, कंपन, सूक्ष्म से सूक्ष्म स्पंदन तक होता है, ये सब उसी की सहायता से होता है। अधर्मास्तिकाय ठीक इसी का प्रतिपक्षी है। स्थिरता में उसका उपकार है। दूसरे शब्दों में कहें तो प्रथम को सक्रियता का सहायक यानी धर्मास्तिकाय को सक्रियता का सहायक और अधर्मास्तिकाय को निष्क्रियता का सहायक कह सकते हैं। यद्यपि सक्रियता और निष्क्रियता वस्तुओं की निजी शक्ति का परिणाम है, तो भी इनके सहयोग के बिना यानी धर्मास्तिकाय और अधर्मास्तिकाय के सहयोग के बिना न तो सक्रियता हो सकती है और न ही निष्क्रियता हो सकती है।
आकाश तत्व आश्रय देने के कारण उपकारी है। ये समस्त चराचर जगत उसी के आधार पर टिका हुआ है। काल से संसार का सारा कार्यक्रम विधिवत संचालित होता है, ये उसका स्पष्ट उपकार है। पुद्गल के बिना देहधारी प्राणी अपना निर्वाह ही नहीं कर सकते। श्वास निश्वास से लेकर खाने पीने पहनने आदि सब कार्यों में पौद्गलिक वस्तुएं ही काम में आती है। शरीर स्वयं पौद्गलिक है। मन वचन की प्रवृत्ति भी पुद्गलों की सहायता से ही होती है। आत्माएं इनका उपयोग करने वाली है, इसलिए चेतनाशील है। इन छह द्रव्यों के उपकारों को, कार्यों को एकत्र करने से समूचे विश्व का संस्थान हमारी आंखों के सामने आ जाता है। लोक स्थिति की जानकारी में अजीव के अंतर्गत पदार्थों का जितना संबंध है उतना जीव की विभिन्न दशाओं का नहीं। इसकी जानकारी तो एक आत्म साधक के लिए आवश्यक है। जीव और अजीव ये दो मूल मूल तत्व है। पुण्य पाप और बंध के द्वारा आत्मा बंधती है, भौतिक सुख और दुख मिलता है, इसलिए ये तीनों ही मुक्ति के बाधक है। आश्रव कर्म ग्रहण करने वाली आत्मा की अवस्था है, इसलिए वो भी बाधक है। संवर से आने वाले कर्मों का या आगामी कर्मों का निरोध होता है। निर्जरा से पहले बंधे हुए कर्म टूटते हैं, आत्मा उज्जवल होती है, इसलिए ये दोनों मोक्ष के साधक है। मोक्ष आत्मा की कर्म मल रहित विशुद्ध अवस्था है। मौलिक दृष्टि से देखें तो पुण्य पाप और बंध ये अजीव की अवस्थाएं हैं और आश्रव, संवर, निर्जरा और मोक्ष ये जीव की अवस्थाएं हैं। छह द्रव्यों में एक द्रव्य जीव और पांच द्रव्य अजीव है। नौ तत्वों में पांच तत्व जीव और चार तत्व अजीव है। इससे यही सिद्ध होता है कि विश्व में मूल तत्व या राशि दो ही है, एक जीव राशि है और दूसरी अजीव राशि है। जीव राशि में सब जीव और अजीव राशि में सब अजीव समा जाते हैं, या यूँ भी कह सकते हैं कि इन दोनों में समूचा लोक समा जाता है। तो ये थी जानकारी संपूर्ण संसार की। आज का प्रश्न है कि कर्म ग्रहण करने वाली आत्मा की अवस्था को क्या कहते हैं? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।